जब से काना का जनम हुआ है ना मैं तब से देख रहे हूँ तब से हम पे कोई भी संकट आती है ना तो अजानक से कोई अपरिचित हमारी सहायता करने आ जातो है और जाते समय काना की आज्या लेके जातो है और कभी-कभी तो इसे प्रभू बोल के जातो है बाबा संभालो या सुधा इस जानकी को चड़ो है और विचितर विचार तुम्हारे मन में आरे सब जानते हैं कि हमारा परिवार राजसी तुम्हें पता ना चलतो होगो पर हमारे काना को सब राजकुमार ही समझते हैं देखकर इसलिए उसे समान देने के लिए सब ऐसा ही करते हैं और कोई बात ना है अब जी मेरे लल्ला को ऐसे क्यों खो रहे हैं बुरी दृष्टी लगाएंगे क्या बैदे राजी आपके सहायक तो गए अब आप भी आप यहाँ क्यों हो वो क्या है ना मैं अपने रोगी का निरिक्षन करके पूरी तरह से संतोष्ट होकर ही जाता हूँ हाँ, संकेत तो अच्छे हैं कल सुबा तक बिल्कुल ठीक हो जाएगी धन्यवाद मैदे जी पस तो फिर हम कल पकड़ पकड़ाई खेलेंगे जानकी पानूप, बंसी जाकर उस छेत्र के चारों और बाड बनवातू और वहाँ सूजना पट्ट भी लगा देने ताकि जानकी के साथ जो हूँ है वो किसी और के साथ ना हो सिगर जाओ जी, ठीक आर और सूचना पट्ट लगवाने से समश्या का सामधान नहीं होगा बाबा निदोश, पसू, सूचना पट देख कर भी कुछ समझने पाएंगे तो तुम्हारे कहने का आर्थ यह है कि व्योमासुर महाराज आ चुका है और वो बालक, वो बालक अब भी जीवत है हलाहल हो, मेरी कोई भी आशदीर रोगी का उपचार नहीं कर पा रही थी निकट के क्षेत्र में कहा है कहा है वो सर्प गोप पानते हैं कि वो सर्प गाउं के निकट यमुना नदी के जल में रहता है मुझे तो लगता है महाराज ये कालिया नाग की कथा कोई किवदंती या लोक्षूती नहीं एक सच्चाई है एक विशैली सच्चाई कालिया का सामना हरने का समय आ गया है और उससे पहले मुझे बुलाना होगा उन्हें संसार के दारुण भेका नाश करने वाले सभी कष्टों का हरन करने वाले विश्व का समस्त एश्वर्य प्रदान करने वाले कमल जैसे लोचन मुख और चड़नों वाले आजानु भुज श्री राम को मैं बार बार नमस्कार करता हूं आपदा मपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभी रामं श्री रामं भुयो भुयो नमाम में हों काग पुसोंडी काग पुसोंडी काग पुसोंडी काग पुसोंडी प्रभू खमा करें मुझे जाना होगा प्रणाम प्रभू अनेक बार मैं आपके दर्शनों के लिए आया प्रभू कभी नंद भवन के जरोखों से आपके दर्शन करके चला जाता था तो कभी दूर किसी व्रिक्ष की आड़ से आपको निहार लिया करता था आज आपने स्वयम मुझे बुला कर दन में कर दिया प्रभू माने आपको याएक फिचेश कारुन से बुलाया है आकिस फ्राब से इस कायना को मुख्त करने का समय आ गया है ये तो बहुत ही उत्तम समाचार है प्रभू इतने वर्ष बीद गए मुझे आज भी स्वरान है वो दिन जब मैंने उन्हें श्राब दिया था अपने क्रोध पर नियंतरन खोकर बहुत बड़ी भूल कर दी थी मैंने प्रभू पीती वे घटनाओं पर दुखी होके कोई लाब नहीं है हमें भवर्ष के और दिखना होगा आदेश कीजिये प्रभू क्या आज्या है आपकी जब मैं गाल या नाक का सामना करने जाओं तो आप यहीं डेएगा आपको अपने आप पता से जाएगा कि कब क्या करना है और हाँ लोटते जाते समय नाल्द मुनी सी केएगा वो आगर मुझे भेट करे अवश्य प्रभू प्रणाव क्या इसने सच्ची में दिवर्ष्री नारत को पिलायो है नारायन नारायन आपको संदेश भेजने की आवशक्ता नहीं थी आप स्मरन करते और मैं चला आता तुमारा कल्यानो नारत मैंने तुम्हे विजेश कारियो के लिए बुलाया है आग्या दीजिये प्रभू तुम्हे एक बात से गंची भेट करने होगी विचार कीजिये महराज क्या आप दिना किसी शंका के कह सकते हैं कि कौनसी पंखुडी पहली है और कौनसी आटवी उस दुष्ट से भेट करना स्वयम कीचड में उतरने के समान है प्रभू कमल पुष्ट प्राप करना हो तो कीचड में उतरने पड़ता है नारत आपका आदेश तो मैं स्वपन में भी नहीं टाल सकता प्रभू गंच कालिया नाक के बारे में जान गया है पर वो उसका सामना करने का सास नहीं कर पाएगा तो फिर अपने लाप के लिए उसका प्रयोग करने का कोई और उपाय सोची स्वामी कुछ ऐसा कीजिए कि यमुना नदी का पूरा जल विशैला हो जाए और व्रिंदावन वासी उसका उप्योग करे और आपका काल कहलाने वाला वो बालक स्वयम काल के गाल में चला जाए उत्तम उत्तम सुजाव है प्राप्ती अब मुझे उस कालिया तक पहुँचने का मार्ग ढूंड़ना होगा उसको विवश्च करने का कोई उपाय ढूंड़ना होगा योकि व्यक्ति गतरूप से उससे भेट करना असंभव है असंभव आप सही कह रहे हैं प्रभू कंस में उतना सामर्थ नहीं कि वो कालिया नाग का सामना स्वयम कर सके वैसे तो कालिया गरुरदेव का भी सम्मान नहीं करता तो फिर वो कंस का सम्मान क्यूं करेगा फला नहीं करेगा पर कंस तुम्हारा समान अवश्य करेगा नारत तुम्हारी बाती भी सुनेगा और मानेगा भी ये मेरी योजना का पाती माटव पुर्ण भाग है तुम कंस के पास जाओ और कहो की संतान अपने माता पिता को तीर्थ का स्वभाग दिला थी और मेरा लल्ला कित्ता महान कि उसने हमारे घर को ही तीरत बना दियो ऐसा तीरत जहां मेरी यांखों के सामने भक्त और भगवान का मिलन हो रो है जो आज्या प्रभू बाबा काना जे सब क्या चल रहा है पहले काद रुसुन्डी जी और फिर फिर जे नारची क्या योजना बना रहे हो तुम काना बताना लल्ला क्या सोच रहे तुम् काना धिक अगर तुझे अपने बाबा को ना बताना हो ना अपने बाक्त को बता दें क्या सोच रहे लल्ला क्या करने वाले हो अप कि अप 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 इतने दुखे क्यों हो अप अप क्या होगो तुम्कि पुझे आपास हो गया है बाबा समय आने वाला है कौन से समय आने वाला है लल्ला? सिरी सबकुष पतलने वाला है बाइया को मेरे सट्य पता चल जाएगा बाबा पर लल्ला इसका काग बुसुंडी और कालिया नाग से क्या संबंध ऐसा क्या हुआ था? और क्या होने वाला है? जो होने वाला है बाबा उसका समय उससे है जो सेकड़ो बस पहले हुआ था मैं शीप गुरुगू के एक फंसस थे वेद सीरा मुणी जो विंदा चल की पाड़ियों में साधना कर रहे थे तब ही वा अश्वा सीरा नाम के एक दूसरे मुणी आमत रंके बिना ही आ गए कितना सुन्दर और शांती पूर्ण आश्रम है यहां प्रभु की साधना करने में बहुत आनन्द आएगा शीगरई अश्वा सीरा मुणी उपस्थी के कारण होने वाले वफ्थान से बादे होकर वेद सीरा मुणी ने अपनी आखे खोली कौन हो तुम और यहां क्या कर रहे हो आपके आश्रम में बहुत शांती है मुणी वर साधना करने के लिए बहुत यह उत्तम स्थान है ये मैं चाहता हूँ कि मैं भी यहां आप यहां साधना करना जाते हैं लेकिन इतना भी नहीं जानते कि किसी के आश्रम में प्रवेश करने से पहले उसकी आज्या लेनी चाहिए। आप ये भी नहीं जानते कि यदि को यग्य कर रहा हो, तो बिना अनुमतिके वहां प्रवेश करने से उसकी यग्य साधना भंग हो सकती है। आप क्या साधना करेंगे मुनी? आप तो साधना के युक्य ही नहीं हैं। इतना अपमान एक मुनी के मुख से इतने कणवे शब्द शोभा नहीं देते। और एक झूझा है। उतने ही विशैले सर्प बन जाओ तुम। और ऐसा सर्प जो साधम भी ले तो निकटका वातावान दूशित हना जाए। तुम्हारे इस दूस्टा हस के लिएaborada क्यूद शेय। तुम अभी इस इकशन्त कववा बन जाओ। और ऐसा का हुआ, जो काओं काओं करके अनरगल प्रलाप करता रहे ये मैंने क्या किया घ्रोथ के कारण दोनों ने एक दुसरे को सराभ दे थे पर दोनों ही मेरे भक्ते और भखवानों कर मैं अपने भक्तों को इसी कठ्राई में क्या से दिख सकता था इसलिए जिस संकट में उन दोनों ने अपने आपको फसाल या था, उसका सामाधान करने में मैं उनके पास गया देखिए न प्रभू, ये क्या हो गया हमसे हमारी रक्षा कीजिये प्रभू, मार्क दिखाईए हमें क्रोध पर नियंदरन ना होने के कारण, आप दोनों ने एक दूसरे को बहुत ही बीशम संकट में डाल दिया है आप दोनों ही तपस्वी, तपके बल से दिये गए, आपके श्राप को लौटाना भी संभव नहीं है प्रभू, कोई तो उपाय होगा, हम आपके श्रण में हैं प्रभू अब राद तो हमसे हुआ है प्रभू, पर अब आपसे ही आशा है कुछ ऐसा कीजिये भक्त वत्सल, जिससे हम दोनों के श्राप का प्रभाव कुछ कम हो जाए आप दोनों ही मेरे भक्त हैं, इसलिए आपकी पीरा का निवारन करने का एक उपाय है मेरे पास वेज शिरामुनी, जब आप कालिया नाग बनेंगे, तो आपको मेरे चर्णों को अपने शीश पर धारन करने का सवभाग्य मिलेगा और अश्रा सिरामुनी आप काग योनी होने के बाद भी आप स्रिस्तम ज्यान और सरवादिक योगिक सिधियों के सौमी होंगे और प्रभचन दिया करेंगे इसके बाद अश्रा सिरामुनी काग बुसूंडी बन गए चिनोंने आगे चलकर सेम करूद देव को रामन फुराई और मुनी वेच सिरा मैर्शिक कश्यब और देविक कट्रियों के पुत्र कालिया नाग बनकर जल में और अब वही कालिया नाग जम्राजी में है जिनके कारण जानकी के प्राण लगबग चले ही है अब कालिया नाग को उजित सान पर वेचने का समय आ गया है बाबा पर ये तो अच्छी बात है का वेच सिरा मुनी को दिया हुआ तुम्हारा वचन भी पूरा हो जाएगो जम वॉअ कि इसके बाद मया सामने मेरे रहस पुल जाएगा बाबा उना पता चल जाएगा महा को उनका भुढका को इस साधारण बालक ना है विश्य में जो होने वालो है उसी सब के सामने घटने से मेरे लिए भी संभाव ना होगो मैया को सब पता चल जाएगो क्या पता चल जाएगा रे मुझे यही की सबसे अधीक प्रेम मैं आपसे ही करता हूँ अब बस भी कर चलो बोजन के लिए बुलाने आये थी तुम दो लोको घूखा थोड़े ना रेने दूंगे अपने लल्ला को मेरा लल्ला दुर्बल हो जाएगो ना आप खिलाओगे तो ही खाऊँगा हाँ ठीक है मैं ही खिलाओँगी अब चल आओ जी चल मैया खेलो ना मेरे साथ मैया सुनो ना मेरी बात ना मानोगी अब ही बहुत कारे पड़े लल्ला देख जानकी को उसदी में देने जानो है ना उसदी मैं देदूंगो फिर तो खेलोगी ना पहरे साथ पिछले कच्छु दिनों से अपनी मैया का अधिक से अधिक प्रेम पाने का प्रयास करो है काना इसका तो एक ही अर्थ हो सकतो है के कच्छु बहुत पड़ो होने वालो है काना रूप जलना काना क्यूं तंकर्वे मैया को पहन लेना काना ये क्या करो तुने अच्छा ठीक है अब मूँ लटकाने क्या वसकता ना है ये ले तंग करे मैया को खिजाए खेले रूठे मनाए लेला अनोखी करके शरारत कानहा दंड भी पाए रूठना मनाना खेलना खिलाना पहले सरारत करके क्रोध देलाना और फिर छमा मांग लेना छे सब जान भूच कर कर रो है काना जैसे जीवन भर के लिए अपनी मैया की मुम्ता को अपने रिदय में समेट कर रखना चाहतो कैसे कैसे करूँ उस कालिया से मित्र था कैसे करूँ उस का उपियोग उस पर आकरमन कर देता और उसे किसी ना किसी तरह से ये विश्वास दिला देता हूं कि ये आकरमन उस विश्णों अफ्तार में किया है फिर वो क्रोध में आकर सारे विरिंदा वनवासियों को अपने विश्ट से समाप्त कर देगा उचित है ये उचित है नारायन हरी नारायन हरी